अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ MACHLI ke Sarron ka Salan, जो कि बहुत ही मज़े का बनता है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बनता है। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। लहसुन का पेस्ट लिया है वन टीस्पून, हल्दी ली है वन टीस्पून, लाल मिर्च वन टीस्पून, नमक वन टीस्पून, सूखा धनिया वन टीस्पून, कसूरी मेथी वन टीस्पून, सब्ज़ मिर्च हस्बे ज़रूरत। हाफ़ के जी लिए हैं हमने मछली के हेड। टमाटर लिए हैं तीन अदद जो कि नॉर्मल साइज़ के थे और एक अदद ली है बड़े साइज़ की प्याज। ऑयल हमने रख दिया था जो कि गर्म हो चुका है और मछली की स्मेल ख़त्म करने के लिए सबसे पहले हम मछली को फ्राई कर लेंगे एक से दो मिनट के लिए। मछली को मैंने वॉश कर लिया था सिरका और नमक लगा के, ये आपने भी कर लेना है, इससे ये होगा कि इसकी स्मेल नहीं आएगी। तो जब तक ये एक से दो मिनट लेते हैं फ्राई होने में और इसका आपने ऑयल निकाल लेना है और इसके अंदर ही हमने ग्रेवी बना लेनी है। इस तरीके से हम पीसेस निकाल लेते हैं और इसी के अंदर हम मसाला बना लेंगे। हीट नॉर्मल ही है। वीडियो को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इसका टेस्ट बहुत ही मज़े का होता है। ऑयल हमने कम कर दिया, अब इसके अंदर ऐड कर देते हैं प्याज। प्याज को हमने कर लेना है ब्राउन। जैसा कि प्याज ब्राउन हो चुकी है तो अब इसके अंदर ऐड कर देते हैं बाकी इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहले इसके अंदर ऐड करनी है आपने लहसुन। लहसुन ऐड करने के बाद आप तब तक इसको भून लें जब तक खुशबू आ जाए। इसके साथ ही अब हमने डाल देना है, खुशबू आने लगेगी तो बाकी इंग्रेडिएंट्स डाल लेते हैं। सारे मसाले एक साथ हमने ऐड कर दिए हैं और इसी के साथ टू टेबल स्पून हमने पानी ऐड करके मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। टमाटर डाल रहे हैं और टमाटर डालने के बाद इनको नरम होने देना है आपने जब तक ये नरम हो जाते हैं। इसके बाद हमने इसके अंदर मछली ऐड करनी है और टमाटरों को नरम करने के लिए आपने इसके अंदर पानी थोड़ा सा ऐड करना है। इससे ये होता है कि ग्रेवी जल्दी बन जाती है। अब चेक कर लेते हैं ग्रेवी बन चुकी है। इसी पॉइंट पे हम इसके अंदर ऐड कर देंगे फ़िश। फ़िश ऐड करनी है और आपने इसको एक से दो मिनट के लिए भून लेना है जब तक कलर आ जाए। जैसा कि मछली को दो से तीन मिनट हो चुके हैं और पानी मैंने नीम गर्म कर लिया था। इसी पॉइंट पे इसके अंदर दो कप पानी ऐड कर रही हूँ। हम MACHLIKASALAN बना रहे हैं तो मैं पानी ऐड कर रही हूँ। अगर आप पानी ना भी ऐड करना चाहें तो ग्रेवी भी रख सकते हैं। जब पानी ऐड कर लेंगे तो इसको अगेन हम कवर करके रख देंगे दो से तीन मिनट के लिए नॉर्मल फ्लेम पे। और इसके बाद हम इसके अंदर चाहें तो सब्ज़ धनिया और सब्ज़ मिर्च ऐड कर सकते हैं।
वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जो लोग चैनल पर न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उसके साथ दिए बेल आइकन को प्रेस कर लें। उससे ये होगा कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा, कोई भी वीडियो आपसे मेरी स्किप नहीं होगी। तो मिलते हैं दो से तीन मिनट के बाद। जैसे कि दो से तीन मिनट हो चुके हैं और ऑयल भी आ चुका है और पानी भी तकरीबन फ़िश के अंदर से अब कम हो चुका है। अब हम इसे कर लेते हैं डिश आउट और मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ सब्ज़ मिर्च। मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ। दुआ में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़।